जय हिंद दोस्तों, इसके पहले की वीडियो हमने Hindi के काफ़ी सारे टॉपिक डिस्कस किए हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखे तो देख लीजिएगा। अब इस वीडियो में हम आपको रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन आपको दिखाएंगे बिल्कुल सॉल्व करके, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे बात करें सबसे पहले क्वेश्चन की, तो यहाँ पे आपको बताना है मिरर इमेज आपको बताना है, यानी दर्पण प्रतिबिंब आपको बताना है। रेजिस्टेंस का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। यहाँ पे हमने सारे क्वेश्चन आंसर तो हाईलाइट किए हैं, लेकिन मैं आपको समझाऊंगा। जब भी मिरर इमेज अगर आपको देखना रहता है तो आपको क्या करना होता है, राइट साइड में एक लाइन आप खींचते हैं और इस तरह से कर देते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि एक दर्पण है, दर्पण का जो प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा लेफ्ट टू राइट बनता है। यानी जैसे यहाँ पे अगर ई है तो ये अब ये इस साइड ये हो जाएगा, अभी ये लेफ्ट साइड में है तो ये इस तरह से प्रतिबिंब बनेगा। ये दर्पण का प्रतिबिंब है। जल प्रतिबिंब होता है तो जल प्रतिबिंब नीचे की तरफ बनता है, तो ये दर्पण प्रतिबिंब है। अगर इसको जल प्रतिबिंब कहेंगे तो ये इस तरह से बनेगा। तो जिस तरह से यहाँ पे ई बना हुआ है इसी तरह से इधर भी बन जाएगा, जैसे ये है इसी तरह से इधर भी बन जाएगा, क्योंकि ये अप टू डाउन होता है, ये ऊपर से नीचे की तरफ हो जाता है। तो यहाँ पे जैसे ये बना है तो इस तरह से हो जाएगा। सी किस तरह से हो जाएगा, आप यहाँ देखिए कि पहले ई इधर रहेगा, सी अब ये इसका मुंह इस तरफ है तो सी इधर की तरफ हो जाएगा। तो यहाँ पे अब ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो ये तो पहले ही हट गया, ये दोनों ये दोनों तो ठीक दिख रहे हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि एन के बाद टी है, तो यहाँ के यहाँ पे आप देखेंगे एन के बाद ए है, तो ये तो ये भी हट जाएगा, बचेगा सिर्फ यही वाला ऑप्शन, तो ये सही हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे है टेलीस्कोप शब्द का दर्पण प्रतिबिंब, तो सेम टू सेम उसी तरह से होगा। आप देखेंगे पहले ई आएगा, फिर पी आएगा, फिर ओ आएगा, फिर सी आएगा, फिर एस आएगा, फिर ई आएगा, एल आएगा, इसके बाद यहाँ पे ई है और फिर टी है। ये आर्डर भी होना चाहिए और आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे जो इसका दर्पण प्रतिबिंब भी होना चाहिए। बाकी यहाँ पे टी से शुरू है सिर्फ ऊपर के दो, और यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे सी और एस में डिफरेंस है। तो ये और यहाँ पे देखिए पहले क्या आएगा, जब इधर से शुरू होगा तो पहले इधर सी आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या किया, पहले एस कर दिया है, तो ये गलत हो जाएगा, इसीलिए बीस का सही हो जाएगा।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक पुस्तक के बारे में बताना चाहूँगा। ये पुस्तक चक्षु पब्लिकेशन की है, जो कि UP B.ED ENTRANCE EXAM के लिए बनाई गई है। एक कंप्लीट कला वर्ग के लिए बुक है, जो कि आपकी कंप्लीट स्टडी गाइड बुक है, जिसमें आपको कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे सत्ताईस सौ प्लस आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेंगे।
सत्ताईस सौ प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और छः साल पेपर आपको यहाँ पे 2017 से 2022 तक दिया गया है। नवीन पाठ्यक्रम पे आधारित है, संपूर्ण थ्योरी बुक है। ये इसका प्रैक्टिस सेट है, पहले प्रैक्टिस सेट दिया गया है, उसके बाद डिटेल में इसको सॉल्व भी किया गया है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे क्वेश्चन का सोल्यूशन भी अच्छे से दिया गया है। रीजनिंग कोई भी सब्जेक्ट हो, डिटेल में यहाँ पे आपको सॉल्व मिल जाएगा, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अगर आप इस पुस्तक को लेना चाहते हैं तो आप अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील कहीं से भी ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, प्रैक्टिस बुक लेना चाहते हैं तो प्रैक्टिस बुक भी आप ले सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस बुक में आपको पंद्रह प्रैक्टिस सेट है, छः साल पेपर है, उनतालीस सौ प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
वह विकल्प चुने जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले से संबंधित है। यहाँ पे देखिए जिस तरह से चिकित्सक का संबंध स्टेथोस्कोप से है उसी तरह नाविक का संबंध किससे होगा, वो कंपास से होगा। जिस तरह से डॉक्टर स्टेथोस्कोप का प्रयोग शरीर के विभिन्न अंगों के द्वारा उत्पन्न ध्वनि को सुनने के लिए करता है, उसी तरह से नाविक जब समुद्र में रहता है तो दिशा के लिए कंपास का प्रयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आने वाली अगली संख्या चुनिए, four nine twenty five forty nine. तो ये क्या है, ये एक स्क्वायर है, टू थ्री फाइव सेवन। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये एक अभाज्य संख्याओं का स्क्वायर है। तो इसके बाद क्या आना चाहिए, इलेवन आना चाहिए। अब देखते हैं इलेवन के हिसाब से क्या होगा। इलेवन का स्क्वायर होगा वन ट्वेंटी वन। अब देखते हैं यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन में है one twenty one is right answer. दिए गए वेन आरेख में उस समूह को पहचानिए जो उन अभिनेताओं को निरूपित करता है जो गायक है लेकिन इंजीनियर नहीं है। यानी यहाँ पे आपको बताना है उस समूह को पहचानिए जो अभिनेताओं को निरूपित करता है जो गायक है लेकिन इंजीनियर नहीं है। यानी आपको ये वाला एरिया कवर करना है जो अभिनेता तो हो लेकिन फिर उसके साथ साथ वो गायक भी हो लेकिन इंजीनियर ना हो। तो यानी कि अब यहाँ पे आप देखेंगे यह वाला एरिया पूरा, ये जितना एरिया है ये इंजीनियर का है, तो ये एरिया हमको नहीं लेना है। अब बच रहा है सिर्फ बी ऑप्शन, यही है जो अभिनेता भी है और गायक भी है। इसका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा जो कि राइट है। नेक्स्ट है दिए गए वेन आरेख में उस समूह को पहचानिए जो उन इलेक्ट्रीशियनों को निरूपित करता है जो ना प्लम्बर है ना मोटर मैकेनिक। तो ना प्लम्बर है ना मोटर मैकेनिक है, ऐसे इंजीनियर को आपको पता लगाना है। तो ये तो पूरा मोटर मैकेनिक का हो गया ये एरिया, इससे मतलब नहीं है हमें, और प्लम्बर से भी मतलब नहीं है, तो यानी ये भी हम, तो इसका जो आंसर है वो डी सही हो जाएगा।
अब यहाँ पे एक कुल भाषा में आलमाइटी को 95 लिखा जाता है, तो इसी भाषा में मसीहा को क्या लिखा जाएगा ये आपको बताना है। अब यहाँ पे अगर हम इनके सभी के कोड लिखें तो ए का वन होता है, एल का बारह, एम का तेरह, आई का नौ, जी का सेवन, एच का एट, टी का ट्वेंटी और वाई का ट्वेंटी फाइव। इसको पूरा अगर आप टोटल ऐड करेंगे तो ये नाइन्टी फाइव आ जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे अगर हम मसीहा का देखें तो यहाँ पे एम का तेरह, ई का फाइव, इसका उन्नीस, इसका फिर उन्नीस, उसके बाद आई का नौ, ए का एक और एच का फिर हमारा एट हो जाएगा। अब इसको हम ऐड करेंगे तो इसको चलिए हम ऐड करके देखते हैं। तो यहाँ पे नाइन और वन हो जाएगा ये टेन, उसके बाद यहाँ पे उन्नीस और उन्नीस ये हो जाएगा अड़तीस और ये तेरह पाँच अट्ठारह। तो ये इसको हम अलग से लिख लेते हैं, अट्ठारह अड़तीस और उसके बाद ये भी हो जाएगा अट्ठारह। तो ये अठारह अठारह छत्तीस हो गया, छत्तीस दूनी बहत्तर और दो चौहत्तर, यानी यहाँ पे होना चाहिए, तो यहाँ पे चौहत्तर सही है। नीचे क्वेश्चन है कथन और निष्कर्ष का। यहाँ पे देख रहा है कि यहाँ पे तीन कार्रवाई दी गई हैं, एक दो और तीन का नाम दिया गया है। कथन में ध्यानपूर्वक पढ़ें और तय करें कि कौन सी कार्रवाई या कार्रवाइयाँ दिए गए कथन का अनुसरण करती हैं। पहला कथन है कि प्रतिवर्ष बड़ी संख्या में लोग दूषित जल पीने से मर जाते हैं, ये कथन है और इसका जो निष्कर्ष यानी कार्रवाई है, सरकार को तुरंत प्रवाहितों को वित्तीय सहायता प्रदान करनी चाहिए, लोगों को उपभोग के लिए शुद्ध जल का उपयोग करने के लिए शिक्षित किया जाना चाहिए, तीसरा है लोगों को जल पीना बंद कर देना चाहिए। तो जो कुछ निगेटिव है ये तो एकदम सही गलत हो जाएगा। और यहाँ पे सरकार को तुरंत प्रभावितों को वित्तीय सहायता प्रदान करनी चाहिए, ऐसा कुछ यहाँ पे कथन में कुछ ऐसा इंगित किया नहीं जा रहा है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे दो होना चाहिए। देखते हैं कौन सा सही है। केवल दो अनुसरण करता है, यहाँ पे सही हो जाएगा। लोगों को उपयोग के लिए शुद्ध जल का उपयोग करने के लिए शिक्षित किया जाना चाहिए। आपको अपने मन से कुछ यहाँ पे नहीं लेना रहता है, जो भी कथन के हिसाब से सूटेबल बैठता है वो आपको यहाँ पे लेना है। फिर नीचे एक क्वेश्चन है, उसी तरह से नीचे दिए गए कथन के तीन कार्रवाइयाँ दी गई हैं, जैसा कि हमने आपको बताया। दिल्ली में प्रत्येक मानसून में बड़ी संख्या में लोग डेंगू से पीड़ित हो जाते हैं।
अब यहाँ पे है कि शहर के नगर पालिका प्राधिकरण को बरसात के मौसम में डेंगू की रोकथाम और नियंत्रण के लिए तुरंत कदम उठाने चाहिए। दिल्ली के लोगों को बरसात के मौसम में अन्य शहरों चले जाना चाहिए। ये तो नेगेटिव है, इसको तो एकदम ही हटा दीजिए। लोगों को मानसून के दौरान मच्छर भगाने के साधन का उपयोग करने चाहिए। अब ये तीसरा भी हो सकता है। तो यहाँ पे पहला और तीसरा दोनों सही हैं। अब ऑप्शन में देखते हैं तो यहाँ पे पहला और तीसरा सही है, दूसरा गलत है। अब यहाँ पे भी, यहाँ पे दे रहा दो वक्तव्यों के साथ दो निष्कर्ष दिए गए हैं। अब देखते हैं क्या है यहाँ पे। पहला है कि सभी चिकित्सक रक्षक हैं। जब इस तरह से कहा जाता है तो जो सभी रहता है उसको हम छोटे गोले में रखते हैं। ये हो जाएगा हमारा चिकित्सक। सभी चिकित्सक रक्षक हैं, रक्षक को हम बड़ा गोला बनाएंगे, ये हो जाएगा हमारा रक्षक। सभी रक्षक महान हैं, तो इस रक्षक, अब हम सभी रक्षक को एक महान का गोला बनाएंगे, इसमें हम रखेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा महान का। अब हम जब नीचे से ऊपर जाएंगे तो ये नीचे वाला सभी में आएगा, ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो कुछ का नियम फॉलो करता है। तो यहाँ पे देखते हैं कुछ रक्षक चिकित्सक हैं, तो कुछ रक्षक चिकित्सक हैं, ऊपर से नीचे आएंगे तो कुछ चलेगा, तो ये सही है। सभी चिकित्सक महान हैं, सभी चिकित्सक महान हैं, नीचे से ऊपर जाएंगे तो सभी का नियम फॉलो होता है, तो ये भी सही है। यहाँ पे दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट है वो संख्या ज्ञात कीजिए जो अन्य तीनों से भिन्न है, एक सौ इकतीस, एक सौ सैंतीस, एक सौ उनतालीस, एक सौ बयालीस। यहाँ पे बाकी संख्याएं हैं जो वो अभाज्य संख्या है, यही एक भाज्य संख्या है। और देखा जाए तो ये भी सम संख्या है, एक सम संख्या है। वो सब ज्ञात कीजिए जो अन्य तीनों से भिन्न है, व्हेल, मगरमच्छ, कछुआ और मेढक। यहाँ पे व्हेल अन्य से भिन्न है, यहाँ पे व्हेल होगा क्योंकि व्हेल जो है वो स्तनधारी जीव है। सर्दियों के एक सुबह राधा स्कूल जाने के लिए अपने घर से बाहर निकलती है। ये डायरेक्शन का सवाल है। फाटक खोलने पर फाटक की छाया उसके दाएं पड़ी। यहाँ पे आपको देखना है कि सुबह की बात कर रही है कि शाम की बात कर रही है, क्योंकि जब सुबह जो सन रहता है वो पूरब की तरफ निकलता है तो उसकी जो छाया है वो पश्चिम की तरफ रहती है। यहाँ पे सवाल है कि स्कूल जाने के लिए अपने घर से बाहर निकलती है तो फाटक खोलने पर फाटक की छाया उसके दाएं पड़ती है। उसके दाएं पड़ने का मतलब ये है छा जो है छाया किधर पड़ रही है, अगर उसका मुंह इस साइड है, यानी आप देखेंगे ये हो गया पूरा पश्चिम। अब इसको हम इस तरह से अगर बनाएं उत्तर दक्षिण पूरा पश्चिम जिस हिसाब से बनाया जाता है, तो यहाँ पे है फाटक की छाया उसके दाएं पड़ती है, यानी पूरा इधर है तो फाटक की छाया उसके दाएं पड़ रही है। इसका मतलब ये है कि उसका मुंह है दक्षिण की तरफ। वो यहाँ पे अगर खड़ी है, इसका मुंह दक्षिण की तरफ है, तो इसके दाएं यहाँ पे पश्चिम होगा। तो छाया सुबह जो है वो पश्चिम की तरफ रहेगी, छाया उसके दाएं पड़ती है। स्कूल जाने के लिए घर से निकलते समय राधा का मुंह किस दिशा में है, यही बताना है। तो ये दक्षिण दिशा में होना चाहिए, सही है। अब यहाँ पे है इस तरह से जो है क्वेश्चन आजकल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है, ए प्लस बी का अर्थ है ए बी की पुत्री है, और ए भाग बी का अर्थ है ए बी का पुत्र है। तो आपको बताना है यस प्लस टी भाग यू को यू हो तो यस का यू से क्या संबंध है, ये आपको बताना है। चलिए हम पहले यहाँ पे देखते हैं यस प्लस टी का मतलब क्या है। यहाँ पे हम प्लस वाले को देखेंगे तो ए बी की पुत्री, इसका मतलब यस टी की पुत्री है। तो हम टी को ऊपर रखेंगे और इसका हम यस को नीचे रख लेंगे। थोड़ा सा हम क्वेश्चन को ऊपर करते हैं और पुत्री है तो इसको हम इस तरह से त्रिभुज बना देंगे और इसका संबंध हम इससे दिखा देंगे। तो यस टी की पुत्री है, टी भागे यू का मतलब है जो है ए बी का, ए भागे बी का अर्थ है ए बी का पुत्र है, इसका मतलब कि टी जो है वो यू का पुत्र है। अब टी टी भी ये पुरुष है और ये यू का पुत्र है, ठीक, टी यू का पुत्र है। तो यहाँ पे बताना है कि यस का टी से क्या संबंध है। अब इसका पुत्र ये है और इसकी पुत्री ये है, तो यहाँ पे अब ध्यान आपको देना है कि पुत्र की पुत्री क्या होगी, तो पोती हो जाएगी। एक कुछ भाषा में बीइंग को पच्चीस चार सौ बयालीस लिखा जाता है, तो इस भाषा में ह्यूमन को क्या लिखा जाएगा। तो यहाँ पे दो का कोड, यहाँ पे बी का कोड दो है, ई का कोड पाँच है और आई का कोड यहाँ पे चार दिया हुआ है और एन का कोड भी चार है और जी का कोड दो है। दोस्तों यहाँ पे जो कोडिंग की गई है कुछ इस तरह से की गई है कि आपको यहाँ पे जो अक्षर लिखे गए हैं इनका कोड लिखना है, उसके बाद उनको आपको फाइव से डिवाइड करना है। फाइव कहाँ से आएगा, क्योंकि यहाँ पे फाइव अक्षर दिए गए हैं। उसके बाद जो भी आपको उसमें रिमाइंडर यानी शेष फल बच रहा है उसके यहाँ पे आपको कोड लिखने हैं। जैसे कि यहाँ पे दो है, दो को अगर आप पाँच से भाग देंगे तो दो ही आएगा, लेकिन यहाँ पे अगर आप पाँच को पाँच से भाग देंगे तो शून्य आएगा। लेकिन ये जो नियम लग रहा है इस पर वो एबव फाइव यानी फाइव से प्लस जो संख्याएं हैं जिनके कोड पाँच से ऊपर हैं उनके लिए यहाँ पे लगाया जा रहा है। तो पाँच तक तो यहाँ पे चल जाएगा, उसके ऊपर जो है जैसे कि यहाँ पर आई है तो आई का कोड होता है नाइन। अब नाइन को अगर हम पाँच से यहाँ पे भाग देंगे तो चार शेषफल बचेगा, तो इसीलिए यहाँ पे आई का कोड यहाँ पे फोर रखा गया है। उसी तरह से यहाँ पे एन है, एन का होता है चौदह, चौदह को हम पाँच से भाग देंगे तो चार शेषफल बचेगा, इस वजह से इसको चार रखा गया है। जी का होता है सात, सात को हम पाँच से भाग देंगे तो दो शेषफल बचेगा, इस वजह से यहाँ पे दो रखा गया है। तो पाँच से ऊपर जो भी संख्याएं हैं उनको हम यहाँ पे भाग देंगे पाँच से और जो शेषफल आएगा वो रखेंगे। उसी तरह यहाँ पे एच है, इसका होता है आठ, आठ को हम पाँच से भाग देंगे तीन बचेगा। फिर ये आपका आएगा यू, यू का होता है बाईस, इसका होता है इक्कीस, इक्कीस को हम पाँच से भाग देंगे तो बचेगा एक शेषफल। एम का यहाँ पे हो जाएगा तेरह, तेरह को हम दस पाँच से भाग देंगे तो तीन बचेगा। फिर ए का एक रहता ही है, उसके बाद एन का चौदह, चौदह पाँच से भागेंगे तो एन का हो जाएगा चार, तो थ्री वन वन फोर यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे है यदि भाग का अर्थ प्लस है और घटाव का अर्थ माइनस है, गुणा का अर्थ घटाव का अर्थ गुणा है, फिर से एक बार भाग का अर्थ योग है, प्लस का अर्थ घटाव है, माइनस का अर्थ गुणा है और गुणा का अर्थ भाग है, तो निम्न का मान ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे जो भी चिन्ह दिए गए हैं इसको हम चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे गुणा का अर्थ भाग है तो यहाँ पे हम भाग का चिन्ह लगा लेंगे, माइनस का अर्थ गुणा है तो यहाँ पे हम गुणा कर देते हैं, और भाग का अर्थ योग है तो इसको हम योग कर देते हैं, और प्लस का अर्थ घटाव है तो इसको माइनस कर देते हैं। अब हम यहाँ पे पहले हम भाग करेंगे, क्योंकि पहले भाग किया जाता है फिर गुणा फिर प्लस या माइनस, आप दोनों में से कोई भी कर सकते हैं, प्लस माइनस में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो ये हो जाएगा अट्ठारह, उसके बाद इसको गुणा करेंगे अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, उसके बाद प्लस थ्री और माइनस फोर। अब यहाँ पे आप देखेंगे प्लस थ्री और माइनस फोर का माइनस वन आएगा, एक सौ छब्बीस माइनस वन एक सौ पच्चीस आंसर हो जाएगा। इसी तरह से ये भी है, भाग का अर्थ योग है तो यहाँ पे हम योग कर देते हैं, और प्लस का अर्थ घटाव है तो यहाँ पे हम माइनस कर देते हैं, और माइनस का अर्थ गुणा है तो यहाँ पे हम गुणा कर देते हैं, और गुणा का अर्थ भाग है तो यहाँ पे हम भाग करते हैं। सेम उसी तरह से यहाँ पे है तो ये हो जाएगा बारह पंचे साठ, बारह छंग बहत्तर, और प्लस का दो माइनस का छः तो ये हो जाएगा माइनस का छः, तो यहाँ पे आएगा सिक्सटी सिक्स। यहाँ पे है जिस तरह से देश के लिए प्रधानमंत्री होता है उसी तरह से राज्य के लिए कौन होगा, तो राज्य के लिए मुख्यमंत्री हो जाएगा। अगर यहाँ पे राष्ट्रपति होता तो यहाँ पे राज्यपाल हो जाता। यहाँ पे देखिए क्या है, इकतीस, सैंतीस, इकतालीस, तैंतालीस, तो ये सारे अभाज्य संख्या हैं, तो उसी हिसाब से यहाँ पे फोर्टी सेवन आंसर हो जाएगा। बाकी सभी यहाँ पे भाज्य संख्या हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनीष नितिन का भाई है। तो मनीष नितिन का भाई है तो इसको हम बराबर पर रख देते हैं। शांता दया की माँ है और मनीष की मौसी या मामी है। शांता दया की माँ है, अब दया क्या कौन है हमको पता ही नहीं है। दया की माँ है और मनीष की मौसी है, मनीष की मौसी है या मामी है। तो यहाँ पे मनीष की मौसी या मामी का मतलब ये हुआ कि ये कोई है जो इसकी माँ है और इसकी बहन यानी जो यहाँ पे शांता है, जो कि मनीष या नितिन दोनों की मौसी है। ठीक, शांता दया की माँ है और मनीष की मौसी या मामी है। अगर ये मामी है तो इसके भाई की वाइफ होगी, अगर सिस्टर है तो इनकी खुद इनकी बहन हो जाएगी। तो मनीष का दया से क्या संबंध है? अब जो दया है वो इनका पुत्र है, यहाँ पे दया इनका पुत्र है। ये मामी का पुत्र या मौसी का पुत्र, तो ये भाई ही लगेंगे। अब ये मौसेरे भाई हो जाएंगे या यहाँ पे ममेरा, देखिए मौसेरे या ममेरा या फुफेरा भाई, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ से हमारे रीजनिंग के सारे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम जीके के क्वेश्चन लेके आएंगे। आपको ये सीरीज कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।